असलाम वालेकुम देर शुडेंट्स हैर इसकुमेल हैदर एंड विलकम तो केंपस.PK जी बटा तो लास्ट ताइम हमने आरोमेटिक हाइड्रो कार्बन्स और हमने डिसक्स किया था अरोमेटिक हाइड्रो कार्बन्स के साथ हमने अलकाइल हैलाइट्स को डिसक्स किया था एक क्वेस्टन हम डिसक्स कर लेते हैं इसके बाद फिर हम आज का लेक्चे स्टार्ट करेंगे ठीक है बच्चे क्वेस्टन यह है दिसक्स करेंगा है कि इसक्सार्ट कॉ्र। । इच्चे करेंगे थी। react with water to form health option है आपके पास alkane beta option है आपके पास alkene Charlie option है आपके पास alkyne और डेल्टा आपके पास है नन जी बचे वालेकुम सलाम वालेकुम सलाम बटा हाँ जी एक क्वेस्टन है बटा आपके बताना है कि अगर वाटर के साथ रियेट करें तो क्या बनाएगा जी अलकेन बनाएगा अलकाइन बनाएगा या नन अफ दिस जल्दी सा अंसर पता है बेटा मुझे इसके जल्दी से जी अंजी बताए जल्दी से अंसर बताओ बेटा अंसर बताओ जल्दी से ताकि फिर मैं लेक्षर स्टार्ट करूं नेक्स्ट अ जी बेटा हां जी बताओ जल्दी से बेटा फिर मैं लेक्षर स्टार्ट कर देता हूं जी लुकुल एग्सेट्ली ठीक है बेटा वैन ग्रिक नाट रे जन्रे रिक्ट विद वाटर फार्म क्या बनाएगा बच्छे अलकें बनाएगा ठीक है डूप्रॉड्ड्क्ट होगा वहां हमारे पास क्या होगा बैटा अलकेन होगा ठीक है अधर मैं स्लाइट्स देख रहता हूँ आज का आपका जो चुप्टल होगा ठीक है अच्छा जी इसका इने डाइड इस अलकेन जाहरी बात है अगर आप याद हो आजब चेख त्री да fash 2 । m gắt蛏 अगर हाइड़ोजन और हइड्रयोव चेख वाटर है हागर अगर यह आपस में रीएक करें पार्शल नेटिव, पार्शन पार्शन पाउजटिफ, ठीक है बचे, आपको पता है कि यह आपस में रीएक करती है तो यह हाईडरोजन के उपर अटेक करेंगे, यह बोण यहाँ पर शिफ्ट हो जाएंगा, जब यह बोण आप के पास नेगेटिव चाज था अब होगा क्या? यह हाई ड्रयूजन यहाँ पेड हो जाएंगे, यह बोन यहाँ से ब्रेक हो जाएंगे, याद रिखें कि बड़ हो जाएंगे, और यह यह हाई ड्रयूजन यहाँ पेड हो जाएंगे. As a result, आपके पास जो product बनेगा, that is CH3, CH पहले 2 था, अब हमारे पास क्या होगा, CH3 हो जाएगा, plus magnesium के साथ bromide पहले से ही attach है, BR, और साथ में एक और hydroxy group जो आपके पास OH negative है, वो यहाँ पेट हो जाएगे, तो यहाँ पर जो आपके पास product बनेगा, that is क्या होगा, बैटा, alkane, ठ magnesium, hydroxy, bromide, यह आपके पास product बनेगा, ठीक है बच्चे, हाँ जी, option आपके पास A है, और इसकी justification में आपको यहाँ पर reaction बता दिया है, अगर carbon dioxide के साथ rate करें तो क्या बनाएगा, जी, अगर carbon dioxide के साथ rate करें तो बैटा क्या बनाएगा, याद रखिएगा, कार्बोक्सिलिक एस the main product will be, आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिट होगा, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिट, main product होगा आपके पास, I think so in reactions को आप एक दफा रिविजन करें, तो आप इनके answer आप कर सकेंगे paper के अवाले से, ठीक है, और अच्छा जी, चले आप आज का हमारे lecture हम start कर देते हैं बेटा, अच्छा जी, इसमें मनवर यहां set करना है, मनवर is right कर रहा है, लाइडर करना जड़ा है, अच्छा जी बटा आपके सामने, अप स्लाइड शोओ रहा है, तो आपने, अपने स्क्रीन पर देखना है और साथ साथ इन रियक्शन को मैं explain भी करूंगा, ठीक है बच्छे, तो आज का आपका बैसिकली चप्टर है, एल्डी हाइड एन केटोन, ठीक है, एल्डी हाइड एन केटोन, बैटर याद रखेगा, जो कार्बनायल कार्बन है, थेट ईबल बॉंड O, ठीक है, इसके अंदर भी कर्बनायल कार्बन है, C डिभल बॉंड O, यहाँ पर इफरेंट क्या होगा? अल्दी हाइड और केटोन में, एल्दी हाइड में एक साइट पर आपके पास कोई बी अलकायल चेन होगा, और एक साइट पर या तो हाइडरोजन ठीक है एक साइट पर हमारे पास क्या होगा मुकमल हमेशा हाइडरोजन ही होगा ठीक है बैटा लेकि जो आपके पास कितोन है उसके अंदर हमारे पास क्या होगा बच्चे एक साइट पर अलकाइल गुरूप एक साइट पे हमारे पास दुसरे साइट पर भी alkyl group या arrow group एर इसे अंदर भी alkyl group या arrow group इसके अंदर भी alkyl group या arrow group तो इस functional group को हम कहते है अगए ऐलडिए हाइट और केटों तर्थे बचे अलडिए हाइड और केटों आप याद रखए बैटा कि अगर कार्बुनाइल कारबन के एक साइड पर based hydrogen हो और बंस एक सॉस्पर हमारे पास या तो अलकायल गूरैफ हमारे पास एक साइट पर यो सकते हैं दोनों साइट पर आ जाए एक साइट पर आजाए तो क्या यह बेटा अज़िए हाइड है तो आज का हमारा चप्टर इसी के इन ही जो है एल्ड हाइड और के टून के अवाले से हैं इनके कुछ प्रिपेरेशन से कुछ रियक्शन से कुछ प्रॉपर्टी से उनको हम एमसी क्यूस पॉइंड व्यू से डिसकस करेंगे ठीक है बच्चे अब आपके सामने स्लाइड शो करने लगा हूं इसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो तो आप अन्द स्पोर्ट सवाल कर सकते हैं ठीक आपके सामने क्लिर होगी ना बेटा सर यह अपना अच्छा वहां बेटा एमसी के अवाले से बात बैसिकली यह है कि मेरे पास पिछले दो दिन से ना असलिमें रूम में नेट नहीं आ रहा नेट का जो शुआ है वह जड़ा बहुत जादा हुआ है तो मैं तकरीब इसके ज प्रोड़ कर सकता हूँ लेकिन मैं सोच रहां कि आपको कम्प्लीट कीस के साथ प्रोड़ कर दो वरना फिर आप लोग जो है मेसेंजर मुझे इतने सारे मेसेज़िस करेंगे मैं पढ़ नहीं पाऊंगा फिर इतने जादा मैसेज़िस मैं कैसे पढ़ओ इसलिए तमाम के त नेटकर मैंने उनको कम्प्लेंड किया वैं अब भी इशू रिजॉल्फ हो जाए तो मैं आपको बता दूँगा ठीक है बच्चे तो हमारे पास यहां पे यह जो कार्बोनाइल कार्बन है याद रखेंगा बैटा इसमें एक mcqs है बहुत important कार्बोनाइल कार्बन के अंद किसी भी एल्डी हाइड यह केटोन इवन की कार्बोक्सलिक एसिड के अंदर भी मतलब कार्बन टू कार्बन टू ऑक्सिजन जो डबल बॉंड की अगर बात होगी बैटा तो इस कार्बन की हाइबिडाजिशन क्या होगी SP2 होगी ठीक है तो यह mcqs के याद रखेंगा वै लास्टम किया था और एक और बच्चे ने भी कोसिंट किया था पते नहीं कौन था में जिना भूल गया है अजी बच्चे तो आपके कोसिंस के आंसर आपको मेरे खाले मिल गए होंगे बैटा मैंने रिप्लाइद दे दिया था सर जी नजर नहीं आ रहा बोर्ट पे इस नाउन आइस कारबनायल कारवन ऑक्सीजन तो कारवन डबल बॉन और इसको कहते था कारवन नाईल कारवन है कि कार्वनाइल कार्वन की हाइबिडाइजिशन क्या होगी तो बैटा याद रखेगा हमने लास टाम भी बात की थी अगर डबल बॉन हो तो हमेशा होगी और यह बहुत इंपॉर्डन एंसी क्यूज भी है पेपर के हवाले से आपने याद रखनी है ठीक है जाहिरी बात है कार्वन टू ऑक्सीजन डबल बॉन है तो डबल बॉन हमेशा हमेशा हमारे पास क्या होंगे बैटा एस्पी टू है बिडाइजिशन शो करेंगे क्ले इस इस कार्वन और यह डबल बॉन ऑक्सीजन के साथ है तो इस होल गुरुप को क्या बोलते है कार्वनायल कार्वन बोलते है कार्वनायल गुरुप कहते है और इस कार्वनायल कार्वन कहेंगे ठीक है बच्चे इसको हम क्या कहेंगे कार्वनायल कार्वन कहेंगे और एक न्यूक्लियोफाइल आएगा जब भी कोई न्यूक्लियोफाइल कार्बोनायल कंपाउंड के उपर अटेक करेंगे तो हमेशा इस कार्बन के उपर अटेक करेंगे क्यों carbon के अपर अठेक करेंगे बैटा क्योंकि carbon to oxygen bone polarity ज़ादा है विकास oxygen की electron negativity ज़ादा है carbon की electron negativity कम है as a result क्या होगा कि oxygen carbon के जो electron है और अपने electron को ज़ादा अट्रेक्ट करके रखेंगे जो shared pair of electron है उसको अपनी तरफ ज़ादा अट्रेक करके रखेंगे as a result electron की density इस oxygen के उपर जादा होगी और carbon के उपर कम होगी जहां पर electron की density जादा होगी वहां पर partial negative charge आएगा जहां पर electron की density कम होगी वहां पर partial positive charge आएगा अब आपको पता है जो nucleophile है वहां जाएगा जहां पर positive charge हो जहां पर electron की deficiency हो वहां पर आटेक करेगा तो आने वाले nucleophile हमेशा इस carbon के पर आटेक करेंगे और आपके पास यह जो bond आगे शिफ्ट हो जागा अगे रियक्शन आगे मैं आपको बता दूँगा कैसे इसके इसके अंदर mechanism होगा इसका ठीके बच है इसको हम क्या कहेंगे बटा वो तमाम compound जिसके अंदर यह कार्बनायल कार्बन है उनको हम कार्बनायल कंपाउंट कहते है ठीक है अब यहां पर यह बात हमने एक्स्प्लेइन भी किया कि कार्बन और oxygen के दिर में double bond है ठीक है और homologous series of both aldehyde and ketones have the general formula of CNH2O यह बहुत important MCQ स आपको मैं यह arrow मैं यहाँ पर रखावाए इस फॉर्मॉला इस यूज तो रिप्रेजन दा बहुत homologous series of aldehyde and ketones यह बहुत important MCQ है homologous series की से कहते हैं बटा आपके पास पूरी एक organic compound की family को रिप्रेजन कर रहोता है एक homologous series जिसमें तमाम के तमाम compounds की properties same होती है जाहिरी बात है aldehyde की अपनी specific properties होती है ketone की specific properties होती है carboxylic acid की अपनी होती है alcohol की अपनी properties होती है तो तमाम के तमाम compounds की जो properties है basically वो determine कर रही होती है functional group अब यह functional group तीनों में different है aldehyde में आपके पास अलग है ketone में हमारे पास अलग है carboxylic acid के अंदर हमारे पास functional group different है homologous series, उसको हम क्या कहेंगे, homologous series, homo means same, ठीके, homologous यहाँ पर हमारे पास उसी functional group से related, उमने बात की है, कि अगर हमारे पास एक series में आ जाए, same functional group वाले compounds, तो उसको हम एक ही family consider करेंगे, तो यहाँ पर MCQs के हवाले से बहुत important है, कि हमारे पास aldehyde और ketone में, याद रखेंग है, और यहाँ पर बात भी थोड़ी दिर पहले मैं ने बता दी, aldehyde और ketones को हम कर्बनाइल compounds केते है, aldehyde, क्या है बटा, कर्बनाइल गूर्प, देखो अभी थोड़ी दिर पहले मैं ने बता दी, एक side पर hydrogen होगा, और एक side पर हमारे पास क्या होगा, कोई भी alkyl group होगा ठीक है, ketones के अंदर दोनु side पर क्या होगा बटा, दोनु side पर R होगा, R means alkyl group, ठीक है बच्चे, next slide है, आपके सामने में मेरे ख्याले शोग होगा, बटा, nomenkulation के हवाले से हैं, common naming और trivial naming के हवाले से, उन्होंने दो example, यहाँ पर एक दो table दिया हुए, table form में आपको दिया ने है, उसके आखर में al लगा रहते हैं, मिसाल के तुर्पर, यहाँ बौड पर मैं आपको represent करता हूं, बटा, बौड पर मैं आपको शोग करता हूं, बौड पर मैं आपको बता रहता हूं कि इस फपार्म में कैसा लिखना होता है, यहाँ पे देखे ज़़ा, suppose, आपके प कि कि सब्सक्राइब को खत्म करके हमने एल लगाना है और अगर केटोन हो तो क्या होगा बैटा क्योटोन के आखिर में हमने नोन लगाना है नोन अलके नौन अलके नौन ठीक है यहां पर डिफेंट है आई पिसी के कोडिंग नॉमन की लेचर ठीक है बच्छे अगर आप से कोई कंपॉंड दे दे और आप से कहा है इसका नाम बता रहे तो आप बता सकेंगे ना बटा हाँ जी फार एक एम सीकूस आप से पूछ ले और इस के अंदर अगर आपसे option पूछाए इसका नाम बता है आपको यहां पर कंपॉंड लिखता हूं इस कंपॉंड का आपने मुझे नाम बताना है जी आई पेसी नाम बताए इस कंपॉंड का यह आपके पास एक LD हाइड है यह यहां पर अगर इस तरह हो तो यह के टोन है अब सिंदा मुझे बता है LD हाइड और कि टोन को आहए पव्ह पेसे के कंचे के साम देंगे स flatter से मुझे नाम बता देबिटा जल्दी से फॉर और सखली और dalud कंपाओ नाम बता ऑए और इसका पॉम्ड़ का नंब चॉंड अगर्ण इसके नाम क्या होका बेटा और अगर तीन कार्बन यहां पर है, अब प्रोपेनोन, और अपने के लिए, तो यह आपके पास MCQs के अवाले से इससे तरह के क्वेस्टन आ जाए, तो आपने इसको करना है, जी प्रोपेनोन, बिल्कुल बेटा, अच्छा जी, थर्ड आपके पास है बिटा, थर्ड सराइड आपके सामने शोग किया, अकरिंस के अबाले से अल्डी हाइड और केटोन हमारे पास प्रेजन होते हैं, मैंने नेट्रल अकरिंग कमपाउंट्स के अंदर, कुछ एग्जामपल दियावा, अल्डी हाइड, मौस्ली, मौस्ली शुगर, और अल्डी हाइड आर प्रिंसिपल कंसिटुएंट्स आफ दे मेंबर आफ दे असेंचल ओई यूस यूस निल्दा, फ्रेक्रेंस और फ्लावर के दो गुलुकोस के आपकर पास सिंपल गुलुकोस है और फ्रक्टोस है, बिलुकोस और फ्रक्टोस में डिफरंस ही यही है, को injektो Пон idद में आपके पास हमारे पस कुछ मेथटस है, कि इसıl में आपने में सक्ा की की फ insegu के आवrade यह पॉइंट्स याद रखने कि टंप्रेचर इतना देने पड़ेगा आपको मेथनोल वेपर्स को हम एर से पास करें इन प्रेजन साफ क्या होगा बटा आयरन ऑक्साइड या मॉलब्रीनम ऑक्साइड एस एक टैलिस्ट आपके पास क्या बनेगा फॉर्मल अल्डी हाइड ब इसके बचे बचे अब यहां पर मिक्सिर आप परसन में मिथायल अलकॉहल है और वाटर है यह आपने याद रखना ठीकर बचे यह हैंज्ट के आवाले से फार्मली की कंपोजिशन आपको याद होनी चाहिए इल्डियाइड लिबडर्ड्री पेरपरेशन है एप्टा सिंपल आपके पास लिबडर्डर्र मेथेड में आपने क्या करना होते इथनोल को अगर इसकी ऑक्सिदेशन करें तो बनेगे आपके पास क्या एल्ड्डियाइड ठीक है बच्चे जी, आई होप सो कि आपको सार सार समझ आ रहे होंगे बटर, ठीक है, इसे बात आप यहाँ पे एक और भी कंपाउंड है, जिसको आप यहाँ पे जो कैलशियम है ना, यह कैलशियम आपके पास फॉर्मेट है, यह वैसी कलिए, कैलशियम फॉर्मेट है यह, दो आपके पास, यह जो आपके पास दो, आपस में कंडेंस हो जाएंगे, आपस में कंबाइन हो जाएंगे, और यहाँ से कैलशियम यह देखे, कैलशियम और ऑक्सीजन यहाँ से, और कैलशियम कार्बोनेट को यहाँ से वो रिमूट कर देंगे, ठीक है, और आपके पास क्या बनेगा, यह यहां पर आपके पास कंडिशन दिया हुए और यहां पर आपके पास किया बनेगा एथन दोन बनेगा ठीके बच्छा रेक्टिविटी आफ एस में आपके पास यहां पर आपको यहां पर बताने लगा हुए तरह गोड़ से सुनना है रेक्टिविटी आफ कार्बनायल गुरूप में कार्बन की हाइबिडाइजिशन क्या होगी तो आपने क्या पताना है बटा स्प्टी आफ इक्टिविटी आफ अलकायल गुरूप इस ड्यूटू दा पुल्डारिटी आफ देखो ले पहले आपको कहा था ऐलेक्ट्रों डेंसिटी कार्बन की तरफ ज्यादा हो जाएंगे कार्बन की तरफ कम हो जाएंगा और इसके पर पार्शल पॉजिटिव चार यहां पर दो चीजे उन्होंने शोग किया है एक निक्ऩरस्लिक्स shyंटर है और ये न्युक्लियो undes jack ये लेक्ट्विक संतर नुक्लियों तन और और लेट्वियं और इन्युक्लियो तियर्ड है ठीक है बच्चे चारूं क्या है डिफरेंट जीज़ है आप मैं आपको एक्स्प्लेंट भी कर देता हूं उसको मेरे बाद जर गोड़ से सुनना है यहां देखा जरा एरो आपको नजर आ रहा होगे बैटा जहां पे नुक्लियोफाइल ने अटे करना है उस पॉइंट को या बाद आप पॉजिट प्रासेस है यह आपने याद रखनी है रियक्षिन आफ कार्भॉनायल कंपोर्ण में आपके पास बेस्स केटलाइस रियक्शन है एडिशन आफ हाइड्रोजन सायनाइड है एडिशन आफ गरिगनार्ट रियजंट है एडिशन आप सोडियम जारोस reaction, बिटा मेरी बादर गोड से सुनना इनकी तमाम mechanism करने की कोई जारूरत नहीं है आप्मे मेइन मेईन बात अपने बात। आपने याद रखनी है जो इसके बाट वन और हम देख रहते हैं तो कमपॉंट प्रोड्यूस काल्ड क्या कहेंगे सायानो हाइड्रिन, उसको हम क्या कहते हैं, सायानो हाइड्रिन कहते हैं, और इसके अंदर जो MCQs के आवाले से, जो मैं आप से बात करना चाहरा है, इसमें हाँ जी, LD हाइट को गरिगनार्ड रिएजिन के सार्येट करवा द इसमें एक बात याद रखेंगा बेटा, अगर हमारे पास दो या दो से ज्यादा, दो या दो से ज्यादा, या किटोन आपस में कंडेंस्ट हो जाए, तो आपके पास या तो LD हाइड आपस में कंडेंस्ट हो जाए, तो आपके पास या तो LD हाइड आपस में कंडेंस्ट हो उन्होंने नाम species के इवस्थ के वा यह सकते है वह से सिल्फ औक्सिदेशन प्रिदक्शन वह ग odor li रिचशन कहिंए पैट..! ठीक hablar Four SeDesign वो रीक्शन होटा है इक ही अ्रही कि मालीक्यों को पर ऑक्सिडेशन भी होती है और एक ही मालीक्यों के लिदशन भी रेक्ष्य इससे रीक्षिंड मालीक्यूल frei अ कहते है उन एक ही नाम है ठीक है बच्चे इसमें आपके पास क्या होगा और उक्सिडाइज पास अइस्ट में जाएगा और जो रेडू़ूस प्रोड़क्ट होगा वो अल्कोहल में जाएगा आपके सामने है तो आप वहां पर उसकी मेकेनिजम भी देख सकते हैं वहां पर यह चीज़ बने है ठीक है बैटा अच्छा जी इसमें आपके पास रियक्शन को आप प्रोसीड करेंगे इंडर प्रेसेंस आफ फिफ्टी परस करणा से को जी बैटा सबो जिबेंगे से सब्सक्राइब क्लियर होगा बैटा सब mari झी बिए घंजणी से सब्कोrire सब्सक्राइब जाए odpow ने क्या नामने अपदूल्लह सब वहाब हाश्र हम्जा फजर हाइद्र रहमद जी बेटा जल्दी से बताए बेटा मुझे क्लियर हो गया सब को यहां तक आज बेटा वजाहत जी बेटा जल्दी से मुझे कमेंट में बता देना बेटा कि क्लियर हो गया सब को है वेटर बन्हें सब्सक्राइब谢谢 अब मैं जर इसको मुझ रुट है हमने भी कहा कि नरे तरी खोगी वेरी गुड़ अब लोग करने लगा हूं अच्छा जी स्थाफ के पास से बेट से अच्छा जी यह आपके पास आ है कुछ और भी हमारे पास रियक्शन है हेलो फार्म रियक्शन ठीक है यहां पर हमारे पास है कोई भी हेलो किसे करते है कोई भी हमारे पास क्या हो बैटा है लाइट गूरुप इसके अंदर हो तो आइड़ो फार्म बनेगा येलो क्रिस्टलाइज क्रिस्टलाइज फार्म हो जो point है वो आपने याद रखनी है that is phenyl hydrazine वगर है बनेगा इसमें जो main product होगो वो phenyl hydrazine है reduction में हमारे पास क्या है बैटा hydrogenation है ldhyde के जो क्या देगा primary alcohol देगा and that of ketone की secondary alcohol अगर हम hydrogenation करते हैं ldhyde की तो हमेशे क्या बनेगा primary alcohol बनेगा और हम ketone की hydrogenation करें तो secondary alcohol बनेगा sodium tetra hydroborate is source of hydrogen यहाँ पे जो आपके पास source of hydrogen है reduction के लिए वो क्या है sodium tetra hydroborate ठीक है और अलकॉक्साइड फार्म बनेगे बैटा इसके अंदर जो intermediate होगा reaction that is alcohol oxide उसके उपर charge होगा ठीक है और यहां पी catalyst होगा addition of alcohol से क्या बनेगा बैटा produce reaction of carbonyl with alcohol but because ketone does not react with under these conditions also use in the protection of aldehyde group aldehyde group के protection के लिए भी हम इसको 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 बहुत ही कहेंगे लेकिन नाम हम यहां पर क्या देंगे और अगर हमारे पास एल्डी हाइड हो तो इसे लिए असे टोन के साथ एसितों स्यानोहइड यह सिंपल सिंपल के नाम है कि एडिशन आफ सोडियम बायसे रफ्रभाइड बायसे लिए अधिशन से आपके पास क्या बनेगा बायसे लडी हायड का इंदर बनेगा तो आपके पास यह प्रादय बनेगा यह पहले हैं किया कहेंगे ऐलडोल कहेंगे ठीख हाइड्रोक्षी. यह ये कब बनेगा मैं जब आपके पास दो अपस में condensed हो, condensed हम रात, removal of water हो, तो आपके पास यह बनेगा, ठीक है बच्चे, इसके बाद next है बटा आपके पास, अब यहाँ पर ethanol और propanol, यहाँ पर core example उन्हों दिया वे, यह भी aldol है आपके पास, अब यहाँ पर दो ketone का दिया वह, यह जो आपके पास product बने यह पर उन् आपके पास में combine हुआ है, canisaros reaction में आपके पास, देखे यह benzylidehyde के example दिया वह, potassium hydroxide के साथ, आपके पास यह बनेगा, formaldehyde, अगर हमारे पास sodium hydroxide के साथ हो, तो मैन product आएगा, वह हमारे पास क्या होगा, methanol, और, क्या बनेगा, sodium formate, यह जो sodium formate है, basically, यह कहां सा आए, कुछ चाहिए होगे, hello form reaction, अभी थोड़े दर पहले कहा बेटा, this is the hello form reaction, ठीक है, aldehyde, आपके पास, और ketone, इन दोनों के आपके पास क्या है, मैन product आपके पास आगे, acid catalyze addition reaction में, आपके पास एक polymerization reaction है, basically, यह polymer है, ठीक है, कौन कौन से बेटा, अगर हमारे पास कोई formaldehyde की अगर polymerization हो जाए, तो meta formaldehyde बनेगा, और अगर कोई acidalydehyde की polymerization हो तो paralleldehyde कहेंगे, paralleldehyde, और यह अपने बात यादा है, कि इस तरफ difference क्या है, इस methyl group को difference है, इस methyl group को, और इस नहीं यह methyl group नहीं है, धिकोगी है, बच्चे, हाँ जी, addition of ammonia, ammonia derivatives, यह सारे के सारे आपके पास, obviously, वही सायनो, हाइडराजीन वगएरा, हाइडराजोन वगएरे बनाएंगे आपके पास, यहाँ पर oxyme की formation है, यह भी oxyme है आपके पास, ठीक है, और यह phenyl hydrazone है, यह phenyl hydrazone है, यह कहां से बनेगे बच्चे, हाइडराजीन से बनेगा, और भी कुछ reactions के टाइपस यहां पर दियावे, इन तमाम reactions को आपके याद इस तरह रटे नहीं लगाना है, बटा सिर्फ और सिर्फ आपको मैन product का पता होना चाहिए, और आपके पास रियक्टिन आपको बता देंगे, और आप से कहेंगे कि product बता दें, ठीक है ब आपके पास, सुरी, मेथनल की reduction करें तो क्या बनेगे, मेथनल बनेगा, एथनल की reduction से एथनल बनेगा, और यहां पर भी कुछ example से बटाई जरा आप जरा एक दफार खुद से देख लेना, ठीक है, addition of alcohol से आपके पास यह dihydroxy ethane बनेगा, these are the major product of the addition of alcohol in the aldehyde and ketone, ठीक है propan aldehyde की oxidation से क्या बनेगा, propan novic acid बनेगा, मतलब आप simple यह कह सकते हैं, कि अगर हम aldehyde की oxidation करें तो काब oxalic acid बनेगा, ठीक है बच्चे के formation किस से होगी बटा, from, from oxidation of the aldehydes, ठीक है बटा, यहां पर देखो यह ketone है, यह आपके पास दो ketone के example दिया हुआ है, और दो aldehydes क example दिया हुआ है, ठीक है बच्चे, identification of carbonyl compound, हम carbonyl compounds को कैसे identify करते हैं, मतलब aldehyde का आपको कैसा पता चलेगा, ketones का आपको कैसा पता चलेगा, इसके लिए बटा आपने बात यहाँ दखनी, यह table आपने सही तरह पढ़ देना है, ठीक है बटा, इस table के अंदर मैंने सारे बा और यह कब देंगे, secondary alcohol, देखें, दोनों similar similar आपके पास points लिखाव है, primary alcohol की reduction हो तो aldehyde बनेगा, ketone की reduction हो तो, sorry, secondary alcohol की reduction हो तो ketone बनेगा, इसी तरह oxidation gives acid containing same number of the carbon atoms, और इसमें हमारे पास क्या होगा, समारन number of the carbon atoms, ठीक है, इसके अलावा silver mirror test है बटा, tauleans reagents यह देंगे, और tauleans reagent test नहीं देंगे, silver mirror test यह नहीं देंगे, इसी तरह आपके पास filling solution test है, यह आपके पास aldehyde देंगे, बटा, लेकिन ketone नहीं देंगे, ठीक है, polymerization, इसके तरह यहाँ पर आपके पास different differentiates के लिए कुछ points दिया हुआ है, reaction बहुत मश्किल है, नहीं, बटा, रयक्शन यह आपने reaction सारे नहीं करना है, आपने सारे रटे नहीं लगाना है, जरूत कोई नहीं है, तब तुमाम reaction को रटे लगाने की कोई जरूत नहीं है, आपने सुरुफ और सुरुफ conditions आपके मायंद में होना चाहिए, जाहरी बात, आप FAC करके यहां पर आई वह बैटा आप इंटर्टेस्ट के स्टूडेंस है तो आपने यहां पर जो मेकेनिजम है वो सारे आपको वह यहां पर आपके पास आइडिशिकेशन करते हैं इन तमाम को हम पूरे एक लेक्श्र में यूजिस है आपके पास बहुत सारे यूजिस है खुद से देख लेना ठीक है कुछ यूजिस मैंने पॉइंट दिया है यहां पर इसके हवाले से यह ज़रा पढ़ लेना ठीक है बचे नेक्स्ट आपके पास इस एक छोटा सा टॉपिक चप्टर है कार्बोकसिलिक एसिड के च्एक के नामसे यहां के आप लेक Gabe क्या धेट होगा यहां पर जिया यहां पर डिफिंट होगा यहां पर जो छो डिफिंट होगा वह बेसिकली आपके पास जो भेले बात की कार्बोनाइल कार्बन के उपर आपके पस एक साइट पे रड इतेज्ट हो या एक साइडлись YouTube अ है यहां पर उन्होंने यही बात लिखा हुए बैटा कि काबॉक्सिलिक एसिट तो हमारे पास क्या है बिज्टा जिसके अंदर कार्बन टू ऑक्सिजन डबल और हैडॉक्सिल गूर्प अटेच्ट होंगे यहां पर कंबीनेशन अर्फ वंड सरा कुछ नें यूप्तर फ्रिप्रेशन में रामIES सकते हैं औरम अलकॉहले से पर लेक्शन करने की कोई जरूरत नहीं है ग्रेकमनाट रीजिएंच से साथ माता है अगर तो क्या बनेगा कापोशिया कैसिट बनेगा HAID काईट la organizis of estero est JASON unanimous करें तब इहाम क्या मिनीगे काई announcer म निकुछ रियक्शन्स है आप लिए याद रखने विटन की के एक है फिद्वाइड होना चाहिए औरकाइल नैट्रेड के लिए आपके पास इंपर्ण होना चाहिए यह सीजिए हमेशा इंट और ग्राइजियंट केंदर किया करें एक करेंगे आपके पास यह फोडुक्ड प carbon double bond को break कर रहे तब भी हमारे पास क्या बनेगा यहां पर बात दिखेंगे विटा acetic acid has a cyclic dimer structure due to the intermolecular hydrogen bonding ठीक है याद रखेंगा जो acetic acid है उसके अंदर वो dimer है dimer समरा दो acetic acid molecule होंगे आपस में hydrogen bonding होंगी आपके पास यहां पर दिया हुए समयल के अवाले से और अन्प्रिजन के अवाले से आपके कुछ points लिखेंगे वे boiling points के आवाले से याद रखनी है यह तीन पॉइंट्स यहां पर दिया हुए अब सबसे जाए इसकी क्यों है इसके hydrogen bonding ज्यादा है as compared to this as compared to this मतलब याद रखने है कि आपके पास जूँ जूँ उस molecule की bulkness bulkness समरा का steric hundreds increase होता जाएगा आपके पास उसकी boiling point भी increase होता जाएगा द्यूट्स हाइग इंटर होते जाएंगे आपके पास melting point और boiling point increase होता जाएगा ठीक है बच्चे रेक्टिविटी आफ काबोनायल गुरुप हमारे पास दो कुसम के रियक्शन देंगे एक तो काबो काबोनायल गुरुप हमारे पास एक electron withdrawing property रखती है और एक हमारे पास जो किस वाज़े से होगा हो यहां पर सॉल्ट फार्मेशन की एक्जांपल दिया वह इसको में सीक्विस के हवाले से पॉइंट्स आपने याद रख नहीं है क्या के कंडिशन चाहिए एक रेक्शन इन्वार्विंग है यह भी आपके पास कुछ पॉइंट्स बताया हो यहां पर इसको पढ़ लेना और रियक्शन इन्वाल्विंग काबोक्सिली गूर्प, होल काबोक्सिली गूर्प के कंप्रीट अगर इन्वाल्फ हो, यहां पर बोड़ पर देखे बचे जरा, यहां पर मेरे पास काबोक्सिली के एसिड है, C double bond, O, R, O, H, एक रियक्शन वो होगा जिसमें सुर्फ और स कंप्सिजन कंबाइन, डोनों आपास में कंबाइन होके रियक्शन करें, एक वो रियक्शन जिसमें होल काबोक्सिली गूर्प इन्वाल्फ हो, तो तीन डिफरेंट टाइप्स के वो रियक्शन आपको देंगे, और यहां पर एक्जाम्पल्स भी दिया, मैंने यहां पर सा इसके अंदर इसके अंदर जो विनिगर है ना, विनिगर शिरका, वो बैसिकलि आपके पास तेंट टो तू टैन परसन आपके पास यहां पर आपके पास फ्लेवर के वाले से, यहां याद रखनी है, ठीक है, यह कुछ मैंने आप एक्जाम्पल्स दिया वाए, से बनाएंगे, अलकाइन से बनाएंगे और ऑक्सिडेशन आफ एथनोल से बनाएंगे, यहां पर कुछ एक्जाम्पल्स यहां पर दिया वाए, यहां पर आपके पास बनाएंगे, ठीक है, यहां पर आपके पास किस से बनाएंगे बटा, मिथायल साइनाइट से बनाएंग से हम बनाएंगे इसको और ऑक्सिडेशन आफ इथाइल अल्कॉल से भी बना सकते हैं बदो तीन स्लाइट्स रहेगे इसको रहा हम कर देते हैं ठीक है बटा फिसिकल प्रॉपर्टिस भी आपके पास यहां पर स्ट्राइब लाजमी रखने इसको हमाइनो गुरूप कौन सा गुरूप होते हैं इसको हम अमाइनो गुरूप कहते हैं और साथ आपके पास सी डॉबल मॉट्न ओ ओ ओ ओ रियुआ और यह गुरूप ढबाइन अकर हमारे पास किसी कंपाॉंड के अंधर आ जाएता इसको हम तो самक् bawत आ मैंनो स्प्र secured के ही और चोंगों के अंटेता है बटा की यहां चलो पहा ने आपके पास इसको बार समझा दिदोब अच्छा जी फॉर इसंप्ल यहां पर मैं एक एक्जामपल दे रहा हूँ पेटा सी डबल बॉन्ड ओ ओ ओ एच टू फॉर इसंपल यह एच्छिप सपोस्पोस एक्जामपल बतारों कि यह जो कार्बन है ना इस कार्बन को हम क्या कहेंगे इसके साथ जो है उसको बीटा कार् यहां पर यही बात उन्हें मैंचिन किया वफा बीटा और गेमा क्या जिस्स हैं जाहिरी बात है बीटां वह तमाम इमानोट्रिक्ट्ट्ट्स जो हमारे बॉड़ी संथेस्सिस नहीं कर सकते हैं और गेमा से यहां पर उनके एक्जामपल्स के साथ साथ आपको उनके डेफिनिशन के लिए कुछ पॉइंट्स यहां पर इंचेंड है कुछ और आपके पास स्ट्रक्चर याद करने की ज़रूरत नहीं है जो आप रहे याद रखनी है वह यह दो नहीं है गलाइसीन आपके पास न्यू इसिट और एक आपके पास न्यूटरेल है उसमें काबाक्सिलक ए好吃 के नंबर और और अमारी गुर्प की तयदात आपस बराबर होगा। जो इस इडिक है। इसके अंदर caso regul Ikी तयदात जियोत्व आइन किसे कहेंगे वह आइन जिसके उपर हमारे पास क्या होगा पॉसिटिफ और नेगेटिफ फाइन दोनू होगा ठीक है यहां पर आपके पास हमारे पास जीविटर आइन के फ़र्म में एक्जिस करती है ठीक है बच्छे अब यहां पर शिफ्टिंग आफ प्रोटॉन की से मेटामेरिजम की वज़े से शिफ्टिंग आफ प्रोटॉन अमोनिय के तरफ चले जाता है न्यूट्रल आइसे का भी थोड़े पहले मैं आपको बात बता दी वाटा है यहां पर सारी बात लिखे हुई है सेंथेसिस में यह आपके पास कोई का वोक्सलिक ऐसे पहले इसक करवाएंगे तो आपके पास यह प्रोड़क्ट बनेगा इसको हाइड्रोलेसिस करें आपके पास अमाइनो इसे बनेंगे एस्टरिफिकेशन इसके रिएक्शन है विट नाइट्रस एसिट है निन हाइड्रिन टेस्ट ठीक है डिटेक्शन के लिए हम इस्तिमाल करते हैं ए इस्तरिफिकेशन के कैड़ और प्रोटीन और इसके प्रेप्टाइड पर्यक्ट यहां पहले उपके और एक अमाइन अ माइनो गरोड़ कि हाइड्रोगे हो के बना बना देगा और यह km spoil हो जाए और आपके पास यह तो आशके लेक्चर के अवाले से अपने रेविवियोस लाजमी दे ढ़ेंगे ज़्यादा होगा, प्रोटीन होगा, इसको हम मैक्रो मालेक्टीन कहेंगे, ठीक है, मैस पॉलि पेप्टाइड हमारे पास क्या होगा, ठीक है बच्चे, तो यहां तक आप का का होगा, एड़ेक हो कि आपको इसमें कोई प्राब्लम नहीं आया होगा ठीक है बच्चे तो आज के लेक्चर के अवाले से अपने रिव्यूस लाजमी दे दीजागे बटा इंशाला नेक्स टाइम हम स्टार्ट करेंगे मैक्रो मालेक्यूल्स ठीक है और मैक्रो मालेक्यूल्स और तो मैं आज शाम तक आपको MCQS अफ्लोड कर दूँगा ठीक है सारे के सारे अब परिशान नहीं होना बैटा बस आपने जो मैं आपको यह स्लैड्स अफ्लोड किया वेना इनको पढ़ लेना और यहां से आपको भी MCQS बहुत सारे मिल जाएंगे और जब मैं आपको MCQS प् कर दो